जी, केंद्रिय रस्ते आणी परिवान मंत्री नितिन जी, राज्यपाद महामाईम कोचारी जी, सर्वाच व्यास्पिटावरेल उपस्तित मान्ने वर, वारकरी संप्ररायतील साधू संत बांदुवानो भगिनिनो, देवेंदर जी सोरी तुम्चे नाव गेचे राहला, महार जी, राज्यपाद महामाईम कोचारी जी, सर्वाच व्यास्पिटावरेल उपस्तित मान्ने वर, वारकरी संप्रायतील साधू संत बांदूवानो भगिनिनो, देवेंदर जी, एक खरोकर पुण्यकाम आपन हाती गेतलेला हात, आणी आपन काही अपेक्ष्या वेक्तके ल जागे यहांचा कस्राई विचार न करता, आपनी परंपरा इजोपाश्नारी अपने हें वार करी, मत अच्यातले अनेक साधू संत, यहांचा मारगावर्थी आसलेले जगे अड़्थाडे दूर करन, यहांपने करता हुए, और यहां करता हुए अमारे आपन पुडा थार गेतलेला हाँ, आण मी जाइर वचन जेतो, कि महारष्व सरकार कोड़ू, कोंटी ही कमी, आमी कोंट्या ही पावला वर्थी रहू देनार लाए, तत्रेक पावला पावला वर्थी, आमी तुमचे सोबत रहू, यहां वारीचा दर्शन मी स्वता गेतलेला है, मी दर्शन गे पावला वर्थी, हेलिकॉप्टर मोधन केले, मोधी जी सच कहता हूं, जैसे मानलो के एक भक्ति सागर आगे जाहा रहा है, ते जे क्या दुरुष्व मी पावला आपने वेटु मावली से विराथ दर्शन मंझे का है अस्तर, ते दर्शन माला तेमा दिस्र, डोडा मादे म होतने, अने में मैं महाशने आहकाध ओतु, अने ठीकन वळने या पाल्खय से अशता, और या पाल्खय से जनु कही नदיा सागरा करे वहाता एथ,ören ते दृशनी है इक अत्यांत चांगाले के लिए अत्यांत चांग्ला मिसितॡ़त है कर दोगास पंदरपूर हां महारग सुधा नहीं तुछ भूता करनेशे महटतवहिए आहां अतिछे महतोचा लिने कि आपन एका वेग्राद दुनियत रातो, आई हिक सुका चा मागे लागतो, पन हम अपना वारकरी समाज जवा है, तो तेचे पली कड़े गेने ले आ है, वी बगितले स्वता बगितले एक थोड़े समिनतर काई पाउजे चालते हैं ने शक्यस नहीं, पन थोड़ा सदू पन एक थोड़े समाज चालने सा प्रहतने केला, देवाद हरकून, मंजे टाएं, हैसा प्रत्य तिकड़े तो, अक्षर चा देवाद हरकून, हे एकस मंजे पानेला खड़खडा तस्तो, पन यहां भक्ति सागराचे पानेला एक बिठु नमाचे गजराचे एक सुन्दर न नाद तो नाद ब्रह्म, तैचा मरे आपले लुसरा जोपरंट अपन तैचा दस्तो, आपने रेवाद हरकून गतो, रस्तेतर चानले आस्रेज पाईए, पन आजो भक्ति मारगा है, त्या मारगा वोरून आस्परंट अपले देशा ने वाच्चाल के लिलिया है, आणि ही पाच्चाल पूडे सहस्ते ने वावी, यहांचे सथी आज आज आपन पुडा कर गेतला, तैचा वरून खरोखर तुम्हाला मना बसुन धन्यवाद देट, आसा देशात्र नाई जगा चुदा दूसरा उधारन नसेल, कि लाखो वारकरंचे चरण सपर्षे जाला होतो, आ आज आपने मारे कशी माननेता है, कि वारीला जरी जाता आलनाही, तरी जो वारी करूने तो तैला आलन अंतर नमस्कार करतो, करण टैचार उपात आपन विठोबाला बखतो, आज आज यह अपनी भावना, आस परें यहां वारकरी संप्रदाने आपनेला थूप कही दिलिल जैसा उनलेक आपनी केला कि आपनेला डिशा, संस्कार, संस्क्रूची तर धिलिली चाहे, पंट सव्यात मोथा योगदान मंजे प्रतिकुल कालखंडात, एक काई शत्क, साताट शत्क, तितल्यास लेक जानकर अधिकरवाने ने सांगू शकिल, कि काई आने शत्क, ही नुस आपनेला डिशा, संस्कार देनार या संप्रदाई चाहे, आपनेला मुखतात रहू शक्का तस नहीं, तैंचे रूना अधिकर आशिरुवार अपनेला पावलो पावली पाई जे, आईचिबर वारकरी मुनुन पंडरी ची वारी करदास्तार, तैंचे अपनेला प्रत्यक पावली मारगरश्यन लामण, आपनेला मुठा भाग्ये, आणि मुणुन जास्ता लामण नल आउता, या कार्या साथी, स्वता मानेले पंतप्रदान जेनी पन गेल डिला, मोरी जी आपको भी मैं धन्यवाद जेता हूं, आणि हे काम लोकर आत लोकर पुल्ण होने साथी, मलत हात्री है, विठ्यू मावली आप अचिर्वाद दिलेश्यों है, आणिलेश्यों है, आशी आशिर्वाद चीक वाट्साल, संस्रुती चीक वाट्साल, अधिक सहस्ते निभावी, टैसे साथी, यहां गेतेले कारें बड़े, उनाइतन संतो, मार्ष बत्तेक प्वावली हम देखेंगे इस परियोजिना की एभी फिल्म एवी प्लीज पांडुरंग रूप में भक्त पुंडली को धर्शन दिये थे, और उनके आग्रह पर एक इट पर 28 योगों तक खड़े रहे पंधरपुर में हर साल चार बड़े मेले लगते हैं इन मेलों में देश भर से लाखों की संख्या में श्रद्धालू जुटते हैं जिन्हें मराठी में बारकरी कहा जाता है आशाण मास में होने वाली बारकरीों की यात्रा पाल की यात्रा के नाम से प्रसिद्ध है इस पालकी यात्रा में महराष्ट सहित देश दुन्या से भगवान मिठोबा के भक्त गाते जूमते पता का लिए पैदल पंधरपुर आते हैं सद्यों से अवरिल जारी पालकी यात्रा की सांस्कृतिक परंपरा को और अधिक दिव्य और अधिक भव्य बनाने और तीर्थ यात्रियों की आध्यात्मिक अनुभूती और सुविधाओं को बढ़ावा देने के लिए माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के नित्रत्मे भारत सरकार ने संथ श्री ज्यानेश्वर महराज पालकी मार्ग और संथ श्री तुकारा महराज पालकी मार्ग को नैशनल हाइवे का दर्जा दिया है नाशनल हाईवे के रूप में अपग्रेड होने के बाद ये दोनों मार्ग अब चार लेन हाईवे और साथ ही दोनों तरफ पाल की मार्ग के लिए समर्पित एक-एक लेन वाले होंगे इससे वारकरियों के लिए पाल की यात्रा सुविधा जनक होगी साथ ही आसपास के क्षित्रों के सामाजिक, हार्थिक तथा व्यापारिक प्रगती को भी नई गती मिलेगी श्री संत ग्यानेश्वर महराज पालकी मार्ग की लंबाई 221 किलोमीटर होगी जिसे करीब 6700 करोड रुपे की लागत से विक्सित किया जाएगा ये राजमार्ग पूरे के पास दिविघाट से मोहोल तक विस्तरित होगा इस पालकी मार्ग में यात्रियों की सुविधा वस्चुरक्षा के लिए सासवड, नीरा, लोडंग, हल्टन, नादेपुते, मालशी रस और पंधरपुर में बायपास भी बनाए जाएगे श्रड़ालों की सहूलियत के लिए मार्ग में 12 स्थानों पर पालकी विश्रामस्थल भी विक्सित होंगे श्री संथ तुकारा महराज पालकी मार्ग पूरे के पास देहु से शुरू होती है देहु से पाटस तक का मार्ग पहले से ही चार लें में मौझूद है अतह श्री संत तुकारा महराज पालकी मार्ग को पाटस से तोंड ले तक 130 किलोमीटर लंबाई में 400 करोड रुप्यों की लागत से विक्सित किया जाएगा इस पालकी मार्ग में बारामती, बावडा, अकलोच, श्रीपूर, पोरगाउं में बायपास भी बनाए जाएंगे श्रद्धालूओं की सभूलियत के लिए मार्ग में 11 स्थानों पर पालकी विश्राम स्थल भी विक्सित होंगे इन दोनों पालकी मार्गों का भूमी पूजन माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी आज कर रहे हैं इन परियोजनाव से पूने से पंधरपुर तक की यात्रा अधिक सुखद, सुरक्षित और सुविधाजनक होगी रास्तों में जगह जगह लगने वाले जाम से लोगों को मुक्ती मिलेगी समय और इन धन की पचत होगी जिससे प्रधूशन की रोगधाम में भी मदद मिलेगी आधुनेक राजमार्गों के कारण स्थानिय उपज, उद्यम, कारोबार के लिए नए अफसर बनेंगे जोडने वाली 1200 करोड रुपयों की लाकत और 220 किलो मीटर लंबाई की 5 अन्य सडक परियोजनाव को भी प्रधान मंत्री जी राष्ट्र को समर्पित कर रहे हैं पहली परियोजना है मसवण पिलव पंधरपुर, इस मार्ग से संच श्री कोंदवलेजी महराज की पाल की जाती है सातारा जिले को पंधरपुर से जोडने वाली ये एक महत्वपूर्ण सडक है दूसरी परियोजना है कृडुवाडी पंधरपूर इस मार्ग से संस्च्री साव्ता मालीजी महराज की पालकी यात्रा जाती है ये मार्ग मराटवाडा तथा पश्चिम महराष्ट के भक्तों तथा यात्रियों के लिए अत्यंत सुविधा जनक है तीसरी परियोजना है पंधरपूर सांगोला ये मार्ग महराष्ट्र तथा करनाटक को जोडने वाला एक महत्वून मार्ग है सांगली तथा कोलापूर जिले से आने वाली पालकियां इस मार्ग से पंधरपूर आती है चोथी परियोजना है तिम्भूर्णी पंधरपूर ये मार्क संद श्री एकनाच जी महराज पाल की यात्रा के लिए प्रयोग किया जाता है पांचवी परियोजना है पंधरपूर मंगलवेडा उंदी, श्री संद गजानन महराज की पालकी भी मंगलवेडा से पंधरपूर तक गुजरती है ये सभी पांच परियोजना है पंधर, सोलापूर और सातारा जिलों के तीर्थालूओं सहित, किसानों, कारोबारियों, उत्यम्यों और युबाओं के लिए विशेश लाप प्रद होंगी और उनके लिए नई संभावनाओं के द्वार खोलेंगी सदियों से चली आ रही पाल की यात्रा को और भी सुविधा जनत एवं सुरक्षित बनाने का जो महान संकल माननिय प्रदान मंत्री जी ने लिया है वह संथ श्री ज्यानेश्वर महराज तथा संथ श्री तुकारा महराज और श्री विठोबा भगवान के आशिरवात से अतिशीग्र पूरा होगा और भगवान विठोबा के पंधरपुर में भक्त जन इन पाल की मारगों से नाचते गाते जूमते और अधिक संख्या में आएंगे जै हरी विठोब